गुड मॉर्निंग दोस्तों, ABC science coaching centre के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम मैथ का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहा हूं, जो कि सभी Trickly Solution होगा और ये सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। याद रहे, ये सभी क्वेश्चन मैं सेट पैटर्न प्रश्न बताता हूं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन दिया है, एक दुकानदार एक दुकानदार क्रमशः पचास परसेंट और चालीस परसेंट की दो क्रमिक छूट देता है, समतुल्य बट्टा ज्ञात करें। अगर ऐसा क्वेश्चन रहे समतुल्य बट्टा ज्ञात करने के लिए, तो पहला और दूसरा को जोड़ेंगे, फिर माइनस करके पहला और दूसरा को गुन-, गुना कर देंगे और बटा सौ करेंगे। कैसे करेंगे सो देखते हैं। क्या करेंगे, पचास प्लस चालीस तो क्या हो जाएगा, उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ माइनस लिखेंगे, पचास गुना चालीस बटा सौ। अब काट देंगे, कितना जगह पचास और चालीस ये जोड़ेंगे तो आ जाएगा नब्बे माइनस पंचों का बीस, आ गया कितना सत्तर। तो यही सत्तर परसेंट मेरा आंसर होगा। यह कितना नंबर ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। दिया है एक दुकानदार पचास परसेंट, चालीस परसेंट और बीस परसेंट के क्रमिक छूट देता है, समतुल्य बट्टा ज्ञात करें। इसमें भी वही है, लेकिन इसके पहले वाले में दो गो था परसेंट बट्टा दे रहा था छूट, इसमें तीन है। तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले फर्स्ट और सेकंड को लेके चलेंगे, तो उसी तरह से कर देंगे पचास प्लस चालीस माइनस पचास गुना चालीस बटा सौ। अब हो जाएगा यहाँ पचास और चालीस नब्बे, ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, ये जीरो से ये जीरो, यहाँ कितना हो जाएगा माइनस बीस, तो ये घट के आ जाएगा कितना सत्तर। अब देखिए क्या करेंगे, फिर अब ये जो सत्तर आया, इस सत्तर को तीसरा से लेके चलेंगे तो हो जाएगा, फिर उसी तरह से चलेंगे सत्तर प्लस बीस माइनस सत्तर गुना बीस बटा सौ, ये दोनों जीरो से काट देंगे, यहाँ हो जाएगा सत्तर और बीस, यहाँ पे भी हो जाएगा नब्बे माइनस ये सात दूना हो जाएगा कितना चौदह, इसको घटा देंगे आ जाएगा छः आठ और एक सात, यानी छिहत्तर परसेंट। इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी छिहत्तर परसेंट। इतना आसान से ये बन जाता है। चलिए क्वेश्चन नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, एक संख्या पहले 20 परसेंट कम की जाती है, फिर कम की हुई संख्या में 20 परसेंट की वृद्धि की जाती है, परिणामी संख्या मूल संख्या से 20 कम है तो मूल संख्या क्या होगा। ये क्वेश्चन पिछले वीडियो में हम दिए थे कि ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है, उसका सॉल्यूशन ये है। तो देखते हैं, सबसे पहले मानेंगे, माना कि संख्या अपने मन से मान लीजिए सौ है। अब कह रहा है तो इसमें सीधे कह रहा है पहले बीस परसेंट कम किया जाता है, तो सौ का बीस निकाल दीजिए, तो सौ का बीस परसेंट निकालेंगे तो सौ में बीस कैसे निकलेगा, यहाँ अस्सी आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए फिर क्या होता है, बीस परसेंट वृद्धि होता है, यानी पहले वृद्धि कम हुआ तो बीस घटा दिए अस्सी हो गया, अब बीस परसेंट वृद्धि हुआ तो सौ का बीस यहाँ एक सौ बीस हो जाएगा और बटा निकाल देंगे सौ, तो यहाँ काट देंगे दो जीरो से दो जीरो, बारह आठ छियानवे, नाइन्टी सिक्स आ गया। अब क्या करेंगे, छियानवे को सौ से घटा देंगे क्योंकि हम सौ माने थे, तो सौ माइनस छियानवे, तो सौ माइनस छियानवे बराबर कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो अब देखिए कहने का मतलब ये हुआ कि बीस परसेंट कम की जाता है, कम की जाती है, फिर कम की हुई मूल्य में बीस वृद्धि किया जाता है, और दोनों का परिणामी और मूल संख्या से जो ये क्या है बीस कम है, तो यानी जो ये घटा रहे हैं यानी कितना आया, ये चार प्रतिशत आया, चार प्रतिशत बराबर ये कितना कम है, बीस कम है, यानी बीस। तो चार प्रतिशत बराबर बीस होगा तो एक प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, बीस बटा चार। और चूंकि हमको निकालना है इसको हंड्रेड परसेंट में, हंड्रेड परसेंट माने थे तो यहाँ हो जाएगा हंड्रेड परसेंट बराबर बीस बटा चार गुना सौ, तो सौ से काट देंगे, चार से चार पचे बीस, तो चार पचे बीस, तो सौ में पाँच सौ गुना करेंगे यानी आ जाएगा पाँच सौ, तो मेरा आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी पाँच सौ। तो दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। एक वस्तु जिसका अंकित मूल्य अठारह सौ है, जिसका अंकित मूल्य कितना है अठारह सौ, उसको चौदह सौ छिहत्तर रुपया में बेचा जाता है तो छूट का प्रतिशत क्या होगा। तो सबसे पहले अंकित मूल्य है कितना अठारह सौ, बेचा जा रहा है चौदह सौ छिहत्तर में, तो क्या करेंगे अठारह सौ में से चौदह सौ छिहत्तर घटा देंगे, तो घटा देंगे तो हो जाएगा यहाँ चार, यहाँ हो जाएगा सात दो नौ, यहाँ कितना बचेगा? सात में से चार गया तीन, यानी तीन सौ चौबीस। तो जो घट करके आया, यानी जो कमी करके बेच रहा है, तो कमी बटा जो उसका अंकित मूल्य है, तो बटा अंकित मूल्य कितना दिया हुआ है? अठारह सौ, और गुना सौ कर देंगे। क्यों? क्योंकि प्रतिशत पूछ रहा है। तो यहाँ से यहाँ काट दीजिए, जीरो से जीरो, अठारह से काटेंगे एक बार में तो अठारह का अठारह और बच जाएगा कितना, ऐसे अठारह में अठारह से गुना करेंगे तो तीन सौ चौबीस होता है, अठारह अठारह हाँ तीन सौ चौबीस, तो यहाँ ये आ जाएगा अठारह, और ये अठारह परसेंट मेरा ऑप्शन नंबर डी है। ऐसे इसको भाग लगा के भी देख सकते हैं, तीन सौ चौबीस से भाग लगाइएगा तो एक बार में आ जाएगा अठारह, आठ चार बारह और एक, तो अठारह आठ चौवालीस से एक सौ चौवालीस कट जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव दिया है, यदि किसी वस्तु को अंकित मूल्य पर एक एकल छूट चालीस प्रतिशत है तथा दो क्रमागत छूट बीस प्रतिशत और बीस प्रतिशत के बीच का अंतर सोलह है, यानी कहने का मतलब ये दोनों एक साथ है और ये सिंगल है, दोनों का अंतर सोलह है, तो अंकित मूल्य ज्ञात करना, यानी अंकित मूल्य ज्ञात करना है हमको। तो सबसे पहले ये दोनों के बीच का अंतर, तो ये याद रखिए बीस परसेंट और बीस परसेंट का अंतर है, तो ये दोनों का अंतर जब परसेंटेज निकालना रहे तो निकालेंगे कैसे, पहली संख्या प्लस दूसरी संख्या माइनस पहली संख्या प्लस गुना दूसरी संख्या बटा सौ, तो वही निकालेंगे, बीस प्लस बीस माइनस बीस गुना बीस बटा सौ कर देंगे, एक जीरो से एक जीरो दोनों ऊपर कट जाएगा, कितना हो जाएगा बीस और बीस चालीस माइनस दो और दो कितना हो जाएगा चार, तो चालीस में से चार गया तो हो गया छत्तीस। अब देखिए ये दोनों का बीच परसेंटेज निकाले, दो गो का है समतुल्य प्रतिशत निकालें तो ये दोनों का आ गया कितना छत्तीस। अब है क्या, ये एकल छूट है चालीस और इसका कितना आ रहा है छत्तीस, तो इसका सौ का चालीस निकालेंगे तो चालीस आ जाएगा, यानी हो जाएगा चालीस माइनस छत्तीस, दोनों का अंतर, दोनों के अंतर कितना दे रहा है सोलह, यानी बराबर हो जाएगा सोलह। चालीस में से छत्तीस गया तो हो जाएगा चार बराबर चार बराबर सोलह आ रहा है, तो एक बराबर सॉरी चार बराबर आएगा सोलह, चार बराबर आ रहा है सोलह, तो एक बराबर आ जाएगा सोलह बटा चार, इसलिए सौ बराबर आ जाएगा सोलह बटा चार गुना सौ, तो काट देंगे चार चौका सोलह, ये कितना आ जाएगा चार सौ आ जाएगा, यानी इसका अंकित मूल्य कितना हो जाएगा चार सौ। चार सौ किस ऑप्शन में आंसर है, ऑप्शन नंबर डी।
तो दोस्तों अब नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को आप इस वीडियो के नीचे कमेंट में आंसर बताइएगा और अगर न बने तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में इसको बताएंगे। क्या दिया है, एक दुकानदार दिया है, एक दुकानदार अपने दुकान में एक कपड़े का मूल्य साठ प्रतिशत रखकर पच्चीस परसेंट छूट देता है। यदि क्रय मूल्य दो हज़ार है तो विक्रय मूल्य निकालना है। ये ऑप्शन आप बना करके नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या होगा। अगर न बने तो मैं नेक्स्ट पार्ट में इस वीडियो में मैं उसको फिर सॉल्यूशन बताऊंगा। मैं वीडियो हर बार पार्ट बाय पार्ट बना रहा हूं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको आई होप अच्छा लगा होगा, तो लाइक कमेंट और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। हाँ, अगर इस चैनल पे जो भी नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद।